हेलो दोस्तों, आज के इस पार्टिकुलर वीडियो में मैं आपको सिखाऊं कि किस तरीके से आप Facebook Ads के थ्रू iPhone, iPad यूजर को आप टारगेट कर सकते हैं। अगर आपका या फिर आपके क्लाइंट का बिजनेस ऐसा है जो लग्जरी गुड्स में इंटरेस्ट रखते हैं, ऐसे यूजर को आप टारगेट करना चाहते हैं, जैसे रियल एस्टेट हो गए या फिर आप यूनिवर्सिटी डिग्री का कोई एड रन कर रहे हैं जहां पर आपको ऐसे यूजर को एड दिखाना है जो लग्जरी गुड्स में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आप उन्हें टारगेट कर सकते हैं। बिहेवियर के अकॉर्डिंग भी आप टारगेट कर सकते हैं उन्हें, डिवाइस लेवल पर भी आप टारगेटिंग कर सकते हैं। एक सिनेरियो से मैं आपको समझाऊंगा, जैसे आपका कोई टिकट, हाई टिकट का आपको प्रोडक्ट है, जैसे रियल एस्टेट से रिलेटेड, या फिर आप डिग्री का कोई डिग्री सेल करना चाहते हैं और उसके लिए आप स्टूडेंट फाइंड करना चाह रहे हैं, तो आप iPhone यूजर को आप टारगेट कर सकते हैं, या फिर कोई भी सिचुएशन हो सकता है। मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा कि अगर आपका ऑडियंस ऐसा है जो iPhone यूजर है, जो iPad यूजर है, और आप एंड्रॉइड यूजर को नहीं दिखाना चाहते, आप डेस्कटॉप पे नहीं दिखाना चाहते आप ऐड, तो आप इस लेवल पे भी टारगेटिंग कर सकते हैं और आप अपने इंटरेस्टेड प्रोस्पेक्ट को पहुंचा सकते हैं वहां तक, अपनी ऐड को, अपने आप एडवर्टाइजिंग उन्हें दिखा सकते हैं। तो मैं चलता हूं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और आप यहां पर आ सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये एड मैनेजर का इंटरफेस है। यहां तक कैसे आते हैं, क्या होते हैं, ये एड मैनेजर अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, ये सब मैं बता चुका हूं इस कोर्स में। अगर आप मेरे चैनल को विजिट करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं मैं अभी तक 550 वीडियोस क्रिएट कर चुका हूं जो डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है, और इसके साथ साथ मैंने कोर्सेज भी क्रिएट करा है। ये यहाँ पर आपको रैंडम वीडियोस मिल जाएंगे जो डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है। अगर आपको कोर्सेज सीखना है तो आपको प्लेलिस्ट में आना है, और यहाँ पर मैंने बहुत ही स्ट्रक्चर वे में सारे कोर्सेज को डिवाइड और सेग्रीगेट कर रखा है। अगर आपको एसईओ सीखना है तो इस वाले प्लेलिस्ट में जाना है, अगर आपको WordPress Website Development सीखना है तो इस प्लेलिस्ट में जाना है, अगर आपको Instagram, Facebook, email, ChatGPT, WhatsApp business marketing, Google business profile, यानी कि डिजिटल मार्केटिंग के जितने भी सेगमेंट है उन सब के ऊपर मैंने कोर्सेज क्रिएट करा है आप लोगों के लिए। आप फ्री में मेरे चैनल से सीख सकते हैं, बस आपको सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और जुड़े रहना है, ताकि आपको जितने भी आने वाले और भी बहुत सारे वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन है, कोर्सेज हैं, वीडियोस हैं, उन सब की नोटिफिकेशन आपको पहुंचती रहे और आप फ्री में अपने डिजिटल मार्केटिंग कैरियर को ग्रो कर सकते हैं यहां से सीखकर। हम जानते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग का जो फील्ड है वो काफी डायनेमिक फील्ड है। यहाँ हर रोज नए नए चेंजेस आते हैं, कोई नए एल्गोरिदम्स आते हैं, कोई नए टूल्स आते हैं या न्यू इंट्रोडक्शंस होते रहते हैं इस फील्ड में। इसलिए आपको ऐसे रिसोर्सेज को फॉलो करना है जो ऑथेंटिक हो, जहां पर आपको हर चीज रियल डाटा से एक्सपोजर मिलता हो, आपको रियल चीजें सीखने को मिलता है। तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। ये आपको पूरी कैरियर में डिजिटल मार्केटिंग के फील्ड में जो आप करियर बनाना चाहते हैं आपको काफी हेल्प करने वाले हैं।
बहुत सारे वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ पे देखें फेसबुक एड्स एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं 28 वीडियोस मैं अभी तक डाल चुका हूं इस कोर्सेज में, और यहाँ पर और भी वीडियोस अपडेट होते रहते हैं जैसे जैसे कोई न्यू चेंज आता है फेसबुक एडवर्टाइजिंग में, कोई डेमोग्राफिक से रिलेटेड, इंटरेस्ट से रिलेटेड कोई न्यू एल्गोरिदम्स आते हैं, कोई नए कैंपेन इसमें ऐड होते हैं, तो नई नई चीजें इसमें जैसे जैसे ऐड होती रहती हैं मैं यहाँ पर आपके लिए वीडियोस बनाता रहता हूं। तो यहाँ एक बार ये नहीं कि मैंने कोर्स क्रिएट कर दिया तो ये स्टैटिक है, ये कोर्सेज डायनेमिक है, नई नई चीजें आती रहती है और मैं सारे कोर्सेज में मैं ऐड करता रहता हूं। इसलिए अभी सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि आपको भी इस तरीके के जो वैल्यूएबल वीडियोस हैं, जो कोर्सेज है, वो आप तक पहुंचती रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए अब हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं कोई एक कैंपेन डिजाइन कर लेता हूं डमी। मैं पूरे कैंपेन को डिजाइन करना नहीं सिखाऊंगा क्योंकि कैंपेन में तीन लेवल होते हैं, campaign level, ad set level, ad level. इन सबको मैं एक एक वीडियोस बना चुका हूं इस कोर्स में इन सारे टॉपिक के ऊपर, ठीक है। तो आपको पूरा कोर्सेज को देखना है। अब मैं क्या कर रहा हूं, एक बार जब कोर्स कंप्लीट हो गया तो एक एक टॉपिक पर मैं आपके लिए वीडियोस ला रहा हूं ताकि आपको इन डेप्थ नॉलेज हो जाए। यहां पर आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ऑब्जेक्टिव चूज कर सकते हैं। मैं यहां जैसे लीड ऑब्जेक्टिव चूज कर लेता हूं, मुझे लीड जनरेट करना है अपने कोई क्लाइंट के लिए जिनका यूजर आईफोन है, यूजर है iPad यूजर है, तो मैं इस तरीके से उन्हें टारगेट करूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कैंपेन लेवल ओपन हो जाएगा। कैंपेन लेवल पर कुछ सेटिंग्स होती हैं, इसके बारे में आपको बता चुका हूं। एबी टेस्टिंग क्या होते हैं, एडवांटेज कैंपेन बजट क्या होते हैं, स्टैंडर्ड क्या होते हैं, यहाँ पे आप देख स्पेशल एड कैटेगरी क्या होते हैं, ये सब मैं आपको बता चुका हूं इस कोर्स में। इसलिए इस कोर्स में मैंने एक एक टॉपिक पर, यहाँ आप जैसे देखेंगे ये टॉपिक क्या होते हैं, स्पेशल एड कैटेगरी। यहाँ जब आप क्लिक करेंगे तो ये पूछता है क्या आपका एड हाउस से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, क्रेडिट से रिलेटेड है, तो आपको यहाँ पे बताना पड़ता है। अगर आप फेसबुक एड एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, आप अपने क्लाइंट को सर्विस देना चाहते हैं, तो आपको बारीकी से चीजों के बारे में पता होना चाहिए, तभी आप रिजल्ट ला सकते हैं और आप अपने क्लाइंट को रिटेन कर सकते हैं। या फिर आप एक बिजनेस ओनर हैं, खुद ही आप डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हैं, तो आपको भी रियल डाटा से सीखना होगा, बारीकी को आपको समझना होगा, अंडरस्टैंड करना होगा, तभी आप क्वालिटी लीड ला सकते हैं अपने बिजनेस के लिए, अपने बिजनेस को फेसबुक एड्स के थ्रू ग्रो कर सकते हैं। इसलिए जो भी चीजें मैं यहाँ पे बताता हूं आपको उन चीजों को सीरियसली सीखना है, नहीं तो आप एड चला लेंगे, एड में आपके पैसे भी फूक जाएंगे, लेकिन कहीं भी आपको रिजल्ट नहीं आएगा। इसलिए आपको बहुत ही केयरफुली ये सारी चीजों को सीखना है। ज्यादा टेक्निकल नहीं है, मैं बहुत ही इजी लैंग्वेज आपको सिखाता हूं, बट आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है। तो ये सब मैं आपको बता चुका हूं इस कोर्स में, आप जाकर सीख सकते हैं। मैं डायरेक्ट आ जाऊंगा यहाँ पे एडसेट लेवल पर, ठीक है, जहां पर हम ऑडियंस की टारगेटिंग करते हैं बिहेवियर इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, और जहां पर हम प्लेसमेंट वगैरह चूज करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए मैं टारगेटिंग का भी नहीं सिखाऊंगा आपको, यहाँ पे स्विच टू ओरिजिनल ऑडियंस है, जो भी आप टारगेटिंग करते हैं आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे, यहाँ पे कस्टम ऑडियंस है, सेव ऑडियंस है, ये सब मैं आपको बता चुका हूं। अब आपको क्या करना है, प्लेसमेंट में आना। जैसे ही आप प्लेसमेंट में आएंगे मैं यहाँ पे एडिट करूंगा, मैं यहाँ पे मैनुअल प्लेसमेंट चूज करूंगा और यहाँ आप देखेंगे कि डिवाइस आपसे पूछा जाता है कि ऑल डिवाइसेस, यानी आप किसे, आप डेस्कटॉप पर भी दिखाना चाहते हैं और मोबाइल पर भी दिखाना चाहते हैं। उसके बाद मोबाइल के भी फर्दर आगे कैटेगराइजेशन आपको मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करा ऑल डिवाइसेस, ठीक है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ आपसे पूछेगा, जैसे मोर पे क्लिक करूंगा, यहाँ से पूछेगा आपसे कि specific mobile device and operating system, यानी कि आप यहाँ पे कोई स्पेसिफिक जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो मोबाइल डिवाइसेस है, उसके अकॉर्डिंग भी टारगेट कर सकते हैं। यहां तक कि आप ये भी टारगेट कर सकते हैं कि जो यूजर वाईफाई से कनेक्टेड है, जिस यूजर का फोन, उसी को हमारा ऐड दिखे। अगर जो कोई पर्सनल डाटा से इस्तेमाल कर रहा है फोन, उसे हमारा ऐड नहीं दिखे। अब इसमें भी एक साइकोलॉजी है, मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में आगे में कि इससे क्या फर्क पड़ता है, ये ऑप्शन क्यों इंट्रोड्यूस करा है फेसबुक ने। ये सब बहुत ही बारीकी लेवल की चीजें हैं, अगर आप ये सब सीख लेते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट ला सकते हैं आप फेसबुक के थ्रू। यहाँ पर आपको अच्छी लीड मिल सकती है, वो भी आप पचास साठ रुपए खर्च करके आप अपने हाई प्राइस की जो टिकट है, जो प्रोडक्ट है, वो सेल कर सकते हैं। बट आपको पहले वो चीजें सीखनी होगी, प्रैक्टिकल करके आपको वो सारी चीजें मैं यहाँ पे बताता हूं, इसीलिए ताकि आप अच्छे से समझ पाओ यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक सिचुएशन हम समझते हैं कि मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे नहीं चलाऊंगा, मुझे यहाँ पे मोबाइल फोन यूजर को ही दिखाना है और मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम और फेसबुक को दिखाऊंगा और यहाँ ऑडियंस नेटवर्क, मैसेंजर वगैरह को मैं यहाँ पे नहीं दिखाऊंगा। मैं जब भी लीड कैंपेन चलाता हूं तो मैं इन दोनों को ही टारगेट करता हूं, फेसबुक और इंस्टाग्राम को। अब मैं आ जाऊंगा यहाँ पे मैं सेलेक्ट करने के लिए कि मैं डिवाइस को कैसे सेलेक्ट करूंगा। यहाँ पर आपको एडिट में जाना है। अब यहाँ पे ऑल मोबाइल डिवाइसेस है, तो यहाँ पे देखेंगे एंड्रॉइड यूजर भी आ जाएंगे, iOS डिवाइसेस आ जाएंगे। तो मैं यहाँ सबको iOS डिवाइसेस ओनली रखूंगा मैं यहाँ पे सिर्फ, ठीक है। अब यहाँ पर जो डेस्कटॉप वाले हैं वो भी एलिमिनेट हो गए, और जो मेरे वो यूजर होंगे जो एंड्रॉइड में इस्तेमाल करते होंगे, ओप्पो, वीवो, सैमसंग वगैरह के जो फोन इस्तेमाल करेंगे, वो भी यहाँ से एलिमिनेट हो गए, उसे भी मैं ऐड नहीं दिखाऊंगा। अब यहाँ पे ऑडियंस साइज देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अभी तो यहाँ पे कीवर्ड भी डा-, डालना है यहाँ पर आपको, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे आईफोन और iPad यूजर को आप टारगेट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंक्लूडेड डिवाइसेस हैं। जैसे ही आपने यहाँ पे iOS डिवाइस ओनली करा, यहाँ पे iPad all, iPhone all, iPod all. अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, और भी लेजर टारगेटिंग आप कर सकते हैं। यहाँ से तो एक जनरल है, आप लोगों को दिखा सकते हैं, बट यहाँ पर आपने क्या ऑब्जेक्टिव था कि हमें ऐसे लोगों को टारगेट करना है जो लग्जरी गुड्स में इंटरेस्ट रखते हैं, जो आईफोन यूजर हैं। अब आपके आज के टाइम में आज देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिनके पास आईफोन सिक्स एक्स है, आईफोन सेवन है, आईफोन इलेवन है, ट्वेल्व है, जो बहुत ही मिडिल क्लास के होते हैं, बट वो ईएमआई पे निकाले होते हैं, या फिर जो ऐसे मार्केट होते हैं जहां सेकेंड हैंड उन्हें मिल जाता है इस तरह के फोन सस्ते रेट में, तो वो भी आजकल आईफोन यूज करते हैं। तो क्या वो हमारे टारगेट ऑडियंस है? नहीं, वो हमारे टारगेट ऑडियंस नहीं है। तो हम क्या करेंगे, जो ओल्ड मॉडल है आईफोन के, हम उनसे एलिमिनेट कर देंगे। यहाँ देखिए आपको एक्सक्लूडेड डिवाइसेस का ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो मैं क्या करूंगा उसे एक्सक्लूड कर दूंगा यहाँ से। यहाँ पे है, जैसे मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ आईफोन 6, आईफोन 6 मार्केट में अगर आप दिल्ली में रहते होंगे तो आईफोन 6 आपको 5 से 6 हजार में मिल जाएगी अच्छी कंडीशन में। इसी तरह आईफोन 6 है, 6, 7 है, इसी तरह से बहुत सारे आपको फोन मिल जाएंगे। तो ये मेरे टारगेट ऑडियंस नहीं है, ये आम लोगों के पास भी आ गए हैं। तो मैं जितने भी ओल्ड मॉडल है उसे एलिमिनेट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ आईफोन 6, आईफोन 6 प्लस, मैं ये सारे को यहाँ से एक्सक्लूड कर दूंगा। मैं इसे नहीं दिखाना चाहता अपना ऐड, क्योंकि इससे फालतू के मेरे पैसे फूकेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको भी इसी तरह देखना है कि आपके जो यूजर हैं उसे एलिमिनेट कैसे करना है। आईफोन 6s, 6s plus कर सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। आईफोन XR है, ठीक है, मैं उसे भी अगर एलिमिनेट करना चाहूँ, आईफोन XR है, आईफोन 12 को भी आप कर सकते हैं क्योंकि ये भी ओल्ड मॉडल हो चुका है आज के टाइम में। तो मैं आईफोन 12 को कर सकता हूँ, 12 प्रो, 12 मिनी, ये सबको मैं कर सकता हूँ यहाँ से, ठीक है। तो आप यहाँ देख लेना है, मैं सारे को अगर करने लगूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं एक आइडिया बता रहा हूँ कि आपको किस तरीके से यहाँ पे एलिमिनेट करना है इन सबको, ठीक है। 12 प्रो मैक्स है, आपको आईफोन 13 से ऊपर के जो आईफोन 13, 14, 15 अभी आया है तो आप इन तीनों को टारगेट कर सकते हैं। इसी तरह आप यहाँ पर जब यहाँ देखेंगे तो ये मैंने आईफोन को मैंने यहाँ पे टारगेट करा है, इसे एक्सक्लूड करा है जो ओल्ड मॉडल। इसी तरह आप iPad, आईपॉड, ये सब भी जितने भी हैं ये भी बहुत सारे ओल्ड मॉडल हो चुके हैं इनके, जो आम लोगों के पास में मिल जाते देखने को, तो आप उन्हें एक्सक्लूड इजिली कर सकते हैं। उसके अलावा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे OS है यानी ऑपरेटिंग सिस्टम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैक्सिमम यहाँ पे 13, 15, 17 तक है, ठीक है। तो मैक्सिमम आप 17 रख सकते हैं यहाँ से। और मैं जो OS version है, मैं लेटेस्ट अगर बात करूं तो मैं यहाँ से 12 से टारगेटिंग करूंगा, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम आप 12 से ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए मिनिमम 12 और मैक्सिमम 17 जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब यहाँ पर आपको यह समझना है कि only when connected to WiFi. अब इसकी क्या साइकोलॉजी है, एक रिसर्च आया है, ऐसा बहुत सारे एजेंसीज हैं जो इस तरीके के रिसर्च पेपर निकाले हैं कि जब भी कोई डिवाइस वाईफाई से कनेक्टेड है तो इसका मतलब है कि जो यूजर है, जो यूज इस्तेमाल कर रहा है, वो स्टेबल कंडीशन में है, वो डिसीजन ले सकता है प्रोडक्ट को बाय करने के लिए, या फिर वो चीजें जो एड दिखता है वो रिमेंबर रहता है उन्हें, वहां से वो एड टू कार्ट कर सकता है, परचेज कर सकता है। या फिर जो भी यूजर मोबाइल डाटा से इस्तेमाल कर रहा है, या तो वो फिर ट्रेवल कर रहा है, या फिर वो टाइम पास करने के लिए किसी और एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व है, वो स्टेबल कंडीशन में नहीं है। वाईफाई से तभी कनेक्टेड होता है या तो फिर यूजर ऑफिस में हो तब वो वाईफाई से कनेक्टेड होता है, या फिर वो घर में हो नाइट के टाइम, यानी स्टेबल कंडीशन में है तो फिर वो वाईफाई से कनेक्टेड होते हैं। आप हाई लेवल के टारगेट कर रहे हैं ऑडियंस को तो आपको ये सब चीजें माइंड में रखना होगा। ये सारी चीजें आपको प्रैक्टिकल से आ जाएंगे धीरे धीरे जैसे जैसे आप एड रन करेंगे फेसबुक के ऊपर, ठीक है। तो मैं यहाँ ये भी करूंगा कि जब वाईफाई से कनेक्टेड हो तभी उन्हें हमारा एड दिखाए, और जैसे जैसे आप यहाँ पे फिल्टर लगाएंगे जो आपकी ऑडियंस साइज है वो बहुत ही कम होती चली जाएगी।
हालांकि फेयर होगा, बट ऑडियंस साइज जहां मिलियंस में होंगे वहां आपको थाउजेंड्स में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा एक और आप काम कर सकते हैं, यहाँ पे जब डिटेल टारगेटिंग में आएंगे, यहाँ पे देखिए डिटेल टारगेटिंग है, यहाँ पर बिहेवियर के अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे बिहेवियर है, बिहेवियर में आएंगे तो यहाँ पे कंज्यूमर क्लासिफिकेशन है। अब कंज्यूमर क्लासिफिकेशन में आप इंडिया जाएंगे, इंडिया में आपको ये चीजें सेलेक्ट कर लेना है, people who prefer high value goods in India, मैं ये सेलेक्ट कर लूंगा। इसी तरह people who prefer mid and high value goods in India, तो मैं इसे भी सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से। इसके अलावा और भी अगर इसके क्लासिफिकेशन में जाएंगे तो आप इस तरह ऐसे लोगों को टारगेट करेंगे जो कंटिन्यूअसली फ्रिक्वेंटली इंटरनेशनल ट्रेवलर हैं, वो इंगेज शॉपर हैं। इस तरीके के आपको यहाँ पे ऑडियंस की टारगेटिंग करना है। यानी आपको यहाँ से बिल्कुल जो मिडिल क्लास फैमिली है, जो कम जिनके इनकम है, उन्हें आप यहाँ से एलिमिनेट कर देंगे और यहाँ से फिर आपके पास जो ऑडियंस आएगी वो क्रीम ऑडियंस होगी, आप उन्हें इजिली टारगेट कर सकते हैं और आप हाई टिकट जो आपका प्रोडक्ट है उसे सेल कर सकते हैं। तो I hope कि अब आपको समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से हम यहाँ डिटेल टारगेटिंग में और डिवाइस लेवल पर अपनी ऑडियंस की टारगेटिंग करते हैं। ऐसी सिचुएशन आपकी आएगी जब आप आगे फेसबुक एड एक्सपर्ट बन जाएंगे तो ऐसे क्लाइंट्स भी आपके पास आएंगे जिसके लिए आपको इस तरीके का ऑडियंस पर्सोना बनाना पड़ेगा जो सिर्फ आईफोन यूजर हैं या फिर iPad यूजर हैं, मैं उन्हें ही दिखाना है अपना एड। तो फिर उस सिचुएशन में आपको ये वीडियो बहुत काम आएगी। इसलिए आपको ये सारी चीजें पहले ही सीख लेनी है ताकि जब भी ऐसे कोई आपके पास क्लाइंट आए तो उन्हें क्लोज करना आसानी हो। आप उन्हें बता सकते हैं कि हम इस लेवल की टारगेटिंग करते हैं, हम इस तरीके से उनको बिहेवियर के अकॉर्डिंग टारगेटिंग करेंगे, डिवाइस लेवल पे टारगेटिंग करेंगे। जो बातें भी मैंने आपको बताई अपनी एक्सपीरियंस से इस वीडियो में, आपको वही उन्हें बताना है और फिर देखेंगे आपका क्लाइंट कन्विंस हो जाएगा और वो प्रोजेक्ट आपको दे देगा, ठीक है। बाकी जो काम है एड लेवल पर, जो आप एड क्रिएटिव बनाते हैं, टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, प्लेसमेंट वगैरह, ये सब मैं अदर वीडियोस में भी बता चुका हूं। इसके साथ साथ अगर आपको गूगल एड्स सीखना है, चैट जीपीटी सीखना है, कैनवा ग्राफिक डिजाइनिंग सीखना है, लिंक्डइन मार्केटिंग सीखना है आपको, आप कंटेंट क्रिएटर हैं, यूट्यूब मास्टरी सीखना है आपको, यूट्यूब पर आप ग्रो करना चाहते हैं या ईमेल मार्केटिंग आपको सीखना है, तो यहाँ पर आ सकते हैं, आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेस आपको फ्री में सीखने को मिल जाएंगे और इसी तरह मैंने सारे कोर्सेज को प्रैक्टिकल करके आपको सिखाया है ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो आपको और आप इजिली सीख जाओ ये सारी चीजें। इसलिए अभी सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए हमारे साथ ताकि आपको इसी तरह के वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन की वीडियोस जो है, जो कोर्सेज हैं, वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही है, जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.